तो है यह व्याइव राश्य वास्तो स्पेश्टलिस डेली से आज हम बात करने वाले कुम्बराशी की मैं इससे पहले सभी राश्यों की बारे में बता चुकियों कि उनका 2022 कैसा रहने वाला है यह साल आप सब के लिए मंगल मैं हो यही हमारी मंगल कामना है और इसी के रिगा माराज लगन में आ गई है कुमबराशी शनी की मूल त्रिकोन राशी होने के कारण इसके सम अच्छे प्रभाव ही देखने को मिलेंगे हाले की यात्रा से थोड़ा से प्रेशानी दे सकते हैं गुरु माराज यहां लाबेश भी है और धनेश भी है और आकर धनभाव में ही बैठे हैं तो लाब तो होगा धन किस्तिती अच्छी रहे की समय और अब क्यूंकि राहु माराज ने भी रशी परिवर्तन कर लिया है मीरा दু है सके टाल दीजिए क्योंकि राहू है राहू पर शनी की द्रिष्टी रहने वाले जिसके कारण मन उतना खुश नहीं होगा उस यात्रा से उतना लाब नहीं होगा जितना आप चाह रहे हैं धर्म करम की तरफ थोड़ा सा रुच्छान रहने वाला है चोटे भेन भाईयों की त तो बढ़ा भाव में बहुत अच्छा है थे ख़लया लागयव में बैठा के तु कहीं ना कहीं अच्छे रूआ ही देता है क्योंकि वह सेच्छोश बना देता है कि वह स्पेच्छाल ही काि है तो यह एक अपर्षी वालों के लिए अगर उनकी साड़े साथी चल रही और श वाला है जीवन में ठहराव सा चलेगा यह ओवरल लोगोचर कुम राशी वालों के लिए मिला जुला सा प्रभाव ला रहा है यह हम नेगिटिव नहीं कहेंगे पॉजिटिविटी की तरफ कहेंगे 60% कि हाँ यह अच्छा ही है और गुरू का गोचर भी अच्छा रहेगा क्य को यह दिए कोई बुरी स्तिति अब बात करते हैं में राशीवालों के लिए में राशीवालों के लिए शनी माहराज रादेष भी हैं और द्वादेश बी हैं यहनै कि खर्चे के बियुकारत हैं मोत्र कूम लाख में तो वुदेश से कनेक्टिद रिजल्ट ुदेंगे ख ध्यान साधना करना भी 12 हाउस है तो ध्यान साधना की तरफ आपको अगरसर करेगा और क्योंकि रिजल्ट वो पॉजिटिव ही देने वाला है बशर्ते आपकी अगर साड़े साती है तो थोड़ा सा खर्चा रह सकता थोड़ा सा प्रेशान कर सकता है बाकी ओवरॉल यह आपक बैट रहे हैं तो यह आपको काम आपके बिजनस आपकी जॉब की तरफ से परिशाने नहीं देने वाले हैं लगन में आरहे हैं लगन में आकर थोड़ा सा अच्छा ही करेंगे कुछ बुरा नहीं करने थोड़ा सा धर्मे की तरफ यहांँ तो सब्सक्राइब सनतान को संतनारνη बहब लपना रहें नेनट नहीं घृता बना रहें तो भाग्य से कनेक्टिड यह आपको भाग्यव आपको साथ देगा तो मीन लार्शी वालों के लिए भी एक गोचर एक तरह से अच्छा है और अगर हम राहू के तुकी बात करें तो राहू महाराज यहां पर आ रहे हैं आपके सेकिंड हाउस में सेकिंड हाउस धन भाव है यानि धन की तरफ आपका रुजान रहेगा अश्टम भाव एट्थ हाउस में आ रहा है तो पैत्रिक संपत्ति सुस्राल की तरफ से वह आपको रिजल्ट देंगी तो ओवरॉल यह गोचर आपके लिए अच्छा रहने वाला है औ और चोदा से अप्रैल से चोदा माई के बीच में अगर हम बात करें तो सूर्य उच्च के हो जाएंगे छटे घर का स्वामी धनभाव में उच्च का हो जाएगा और शनी की दृष्टी भी उस पर रहेगी तो यह एक अच्छी हिस्तिती रहेगी कोई बुरी नहीं है बस य जिससे आपको इशू रहे तो कोशिश करें इस समय को अच्छे से निकालें सभी के लिए यह समय अच्छा प्रभाव दे अच्छे रिजल्ट दे हम यही चाहते हैं अपनी कुंडली एनलाइस करवाएं ताकि आपको अपने पूरे साल की रिपोर्ट मिलें कि आपके साथ य की जानकारी आपके कोंड़ी आपको देती ह। यह सिर्फ एक जरनल प्रडिक्शन है जिसमें हम आपके दिशा नहीं जानते हैं तो हम उसके बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं अगरापकी दिशाही इंग्ला ग्रहों की नहीं है तो इनका प्रभाव काफी हद तक बिलकुश हो जाएगा पर अगर आपकी दशार शरींग गुरू रहु केतु की चल रही है तो इन चार प्लैनेट का असर आपके ऊपर पूरा रहे तो आपके जीवन में हमेशा सुख समरिदी शांती बनी रहे इसी भाव से हम यह वीडियो बनाते हैं कि लोग इन चीजों को समझें कि कि इन वाल्मेंट बन रहा है इस तरह कि घ्रह समय सक्रीज जादा है कि इनका असर जादा रहेगा क्योंकि एक गुरू को अगर हम राशी परिवर्तन देखें उनको तेरा महीने लगते हैं राशी परिवर्तन करने में यानि कि वह एक फिक्स हाउस का रिजल्ट देने वाले है शड़ी माराज को धाई साल लगते हैं एक राशी में आने के लिए यानि कि ये जो शड़ीकशन ये फिक्स रहने वाली है और रहुके तू 18 18 महीने लेते हैं राशी परिवर्तन करने के यानि कि कह सकते के डेर साल तक तो यहीं बैटने वाले यही रिजल्ट देने वाले बस आपकी दशा में अलग होने से इनके प्रभाव थोड़े से कम हो जाएंगे प्रियंतर दशा में अंदर दशा में तो कहीं नहीं आएंगे कि ये नहीं कह सकते कि हम इन्हें नकार देए इनकी कितनी कितना प्रभाव है आपकी कुंडली में ये जब आप एक कंसल्ट करतें एस्ट्रो अधी तो वह आपको बताते है कि कहां आपको इसका रिजल्ट मिलने वाला है आपको शुब रिजल्ट मिले आपको अच्छे अनुभव हो यह साल आपको बहुत बहतर जाए हम यही मरंगल कामना करते हैं आपके घर में सुख शान्ति और समर्दी बनी जाए जया माता दी